बिहार में चुनाब से पहले नितीश कुमार ने वादे किये थे कि बिहार के युवाओं को 19 लाख रोजगार दिया जाएगा आज उनी वादों को चिराख पासवान याद दला रहे हैं आप सबसे पहले चिराख पासवान के पूरे बयानों को सुखेंगे साथ अन्याए कि इसकी मजबूर हो गए है बीहार के लोग बीहार से पलान करने लिए को कबिये लिए उननी करते हैं उनका आप सेलेक्ट नी करत हैं इसको चार्ज होनी चाहिए परगा मुख्यमत्री सही में जीरो टॉलरेंस रखते हैं करफ्यम के लिए तो गारवाई करें उनीस लाग रोजगार को लेकर छाटर बार-बार सबक्ते उतर रहे हैं मगर कोई नेता भीपच के नेता भी अरूंग पे साथ नहीं दिखते हैं मैं हूँ ना मैं बिल्कुल भाईया आपने बैतोबसित को समय दे रहा हूँ कि आपको चुनाओ बीते वे अब लगबर नवंबर में एक साल हो जाएगा एक साल में आप कम से कम जो वादा आपने किया था उननिस लाग नौक्रियों का कुछ लाग तो दीजें बताइए कि भाईया हाँठी के साल बर में आपने उननिस लाग नहीं की पांस साल का आपको समय है अगर मद्यावती चुनाओं नहीं होते हैं तो कम से कम कुछ बताएं कि हमने एक लाग नौक्री दे दी तीन लाग दे दी जो भी दी आप आगरे तो पता ही कितनी नौक्री दी नहीं तो यह आपका जुम्लाई बनके रह जाएगा हर चुनाओं की तरह कि भई आपने उननिस लाग का आपने चलावा किया मुख्यमंत्री ने उसके अधार पर उन्होंने लोग का समर्थन लोग को अब कही ना कहीं यह जुम्ला सुना कर उनका समतन लियो और आज जब आप सरकार आपकी बनके मुख्यमंत्रिया बनके तो आप इस समुकर रहे हैं गलत है उन्होंने मुख्यमंत्री पर सीधा सीधा निशाना साधा है और कहा है कि मुख्यमंत्री युवा बिरोधी है वो रोजगार देना नहीं चाहते हैं युवाओं के मतलब की वो कोई भी कल्यानकारी योजनाय नहीं बना रहे हैं उनके पूरे तरह से ये जो वादे थे वो प 24 पासवान बिहार में बेरोजगारी रोजगार सिक्षा जैसे मुद्दों को ले करके उठाते ही रहते हैं आज उन्होंने 19 लाख रोजगार देने वाले वादे को भी याद दला दिया है कि कहां है वो सारे वादे जो किये गए थे अभी तक वो धरातल पर क्यों नहीं उतरे ह क्यों बिहार के युबाब बिहार से पलायन कर रहे हैं उन्होंने सीधा सीधा प्रहार मुख्यमंत्री नितीश कुमार पर कहा किया है और कहा है कि जो डिजर्विंग कैंडिडेट से उन्हें नहीं लिया जा रहा बलकि जो बाहर से आ रहे हैं उन्हें ले लिया जा रहा है तो अब देखना दिल्चस्प होगा कि अब नितीश कुमार के तरफ से क्या जबाब आते हैं क्योंकि चिराक पासवार ने तो सीधे सीधे उन पर आरोप लगाया है उन्होंने उन सारे बातों को एक बार फिर सयात दलाया है की युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है युवाद बिहार से पलायन कर रहे है तो इनी तरह की तमाम खबरों के लिए बने रहे हेड लाइन्स बिहार के साथ और हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब जरूर कर ले साथ इस वीडियो को लाइक और शेर भी करें धन्यवाद